आज के वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ होम रेमिडी टू कियोर पिंपल्स इस पैक को बनाने के लिए आपको लेना है कुछ फ्रेश मिंट के पत्ते और इसके साथ आपको लेना है तुलसी के पत्ते और फाइनली इसके साथ आपको लेना है हल्दी अगर आपका स्किन बहुत जादा ड्राइ हो गया है तो आप इसके साथ थोड़ा सा शहिद भी मिला सकते हो तो तीनों को आप लीजिए और एक थिक पेस्ट बना लीजिए मिंट के पत्ते में इतना पावर होता है कि ये आपके स्किन को ठंडा रखता है और इसके साथ साथ स्किन पे जो बैक्टरिया या फिर इंफेक्शन है उसको भी दूर करता है और तुलसी के पत्तों में भी व सामर आते ही बहुत सारे पिंपल ने एक साथ राक कर दिया है तो यहां पे मुझे रोना आ रहा है अपने चेहरे को देखकर अनेसली तो सबसे पहले आपको क्या करना है यह जो पैक है इसको लेना है और जहां जहां पर पिंपल है मतलब बड़े बड़े पिंपल है उसके उ सूखने के लिए रखना है मैंने जैसे पहले ही कहा है अगर आपका स्किन पिंपल की वजए से बहुत सदा ड्राइ हो गया है अब बहुत जादा फेस वाश यूज कर रहे हूँ पिंपल को दूर करने के लिए तो इस पैक के साथ थोड़ा सा हनी मिला लीजिए इसे आपका जो इंफेक्शन वेगरे का कुछ चैंसेस है तो वो कम हो जाएगा और पिंपल के उपर पांच मिनित लगाने इसे पिंपल के जो साइज है वो धीरे-धीरे कम हो जाएंगे और इसको लगाने के बाद आपको फिर से दस मिनित तक वेट करना है तो दस मिनित हो गए है और अभी मैं पाक को धीरे-धीरे एक भीगे तॉलिये से पोच रही हूँ अगर आप चाहे तो हलके गरम पानी से भी अपने चैरे को धो सकते हो यह था मेरा अज का वीडियो और इस पैक को लगाए और पिंपल से मुक्ति पाईए थांक्स पर वाचिंग और वाचिंग और इस वीडियो दिन यू कैन शब्सक्राइब मैं चैनल बाई बाई